तो यार finally Thor love and thunder का ट्रेलर आ ही गया और क्या ट्रेलर था यार, समझ में कुछ भी नहीं आया पर बहुत अच्छा लगा। और उस ट्रेलर में mioner का एक सीन देखकर मैं तो बिल्कुल खुशी हो गया। तो मैंने सोचा कि mioner के ऊपर एक वीडियो बनानी चाहिए, तो ये वीडियो वही है। तो इसीलिए आज हम बात करने जा रहे हैं mioner के फैक्ट्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर वन, तो यार ये बात तो सभी को पता है कि थोर स्ट्रॉन्गेस्ट एवेंजर है, उसको भी पता है, उसने भी अपनी कैप में लिखवाया था और हम सब ने उसे मूवीज में काफी बार उड़ते हुए भी देखा है। पर सही बात यह है कि थोर कभी उड़ ही नहीं सकता। पर फैक्ट यह है कि अगर आपने ध्यान दिया होगा तो थोर हमेशा mioner की मदद से ही उड़ता है, अपने आप से वो कभी उड़ नहीं सकता। ऐसे ही कॉमिक्स में भी थोर उड़ नहीं सकता, थोर mioner या फिर किसी और वेपन की मदद से ही उड़ता है। फैक्ट नंबर टू, तो यार mioner कितना पावरफुल है ये तो हमें मूवीज में बताया ही गया है, लेकिन इसे उतने अच्छे तरीके से इंट्रोड्यूस नहीं कराया गया। इसमें कॉमिक्स में और भी कई पावर्स थी, जैसे कि ये थोर को टेलीपोर्ट कर सकता था, टाइम ट्रेवल करवा सकता था, और तो और ये किसी भी मरे हुए इंसान को जिंदा भी कर सकता था। और इसी के साथ ही साथ ये अपना और अपने यूजर का रूप भी बदल सकता है, जो कि हमने थोर रैग्नारोक में देखा था। इसने अपने आप को एक अम्ब्रेला में बदल दिया था। फैक्ट नंबर थ्री, तो यार जैसा कि हम जानते हैं और हमको बताया गया है कि mioner को सिर्फ वर्दी इंसान ही उठा सकता है, लेकिन आप लोगों में से बहुत सौ को ये बात नहीं पता होगी कि mioner को स्पेस में हर कोई उठा सकता है। तो यार अभी तक हमें लाइव एक्शन में तो ऐसा बताया नहीं गया, पर बात में लॉजिक है। स्पेस में ग्रेविटी तो होती नहीं है, इसीलिए वहाँ पर हर ऑब्जेक्टिव उड़ता ही रहता है, तो उसे कोई भी पकड़ सकता है, पर उसकी पावर को कोई भी अनवर्दी बंदा यूज नहीं कर सकता। फैक्ट नंबर फोर, तो यार मैंने अभी आपको बताया कि स्पेस में कोई भी बंदा, चाहे वो वर्दी हो चाहे अनवर्दी हो, वो mioner को उठा सकता है पर उसे यूज नहीं कर सकता। लेकिन एक बंदा है जो उसे उठा भी सकता है और यूज भी कर सकता है, वो भी बिना वर्दी होने के साथ। तो इतना लोड मत लो, मैं बता ही रहा हूँ वो कौन है। वो है मून नाइट। हाँ, मून नाइट mioner को कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि मून नाइट एक मून गॉड है और mioner भी मून से ही बना है। फैक्ट नंबर फाइव, तो यार हम सभी ने देखा है कि थोर ऐसे हाथ लंबा करता है और mioner उसके हाथ में आ जाता है। तो ये देखते वक्त आपने कभी तो सोचा होगा कि यार ऐसा कैसे। हाँ, वो एन्चेंटमेंट तो है ही। हाँ, पर एक बात और बताई गई है कि mioner कनेक्ट है थोर के माइंड से, इसीलिए थोर सोचता है कि वो उसके हाथ में आ जाए तो वो हाथ में आ जाता है, वो उसको उड़ा ले जाए तो वो उसको उड़ा ले जाता है। तो फैक्ट नंबर सिक्स, तो यार इन सब के अलावा mioner के पास एक कमाल की एबिलिटी है, पर उस एबिलिटी से mioner को कोई फायदा नहीं है, फायदा है हमारे थोर को। तो यार वो एबिलिटी ऑल टंग एबिलिटी, जिसे थोर किसी भी लैंग्वेज में बात करता है, चाहे वो उसको आती है चाहे ना आती हो। तो यार इस हिसाब से तो थोर एनिमल से भी बात कर सकता है, तो क्या ऐसा होगा? यार इसका जवाब मुझे कमेंट में बताओ। फैक्ट नंबर सेवन, तो ये काफी फन फैक्ट है। तो क्या आप जानते हैं कि थोर की मूवीज के लिए तीस से भी ज्यादा हैमर बनाए गए थे, जिसमें से कुछ तो बिल्कुल सॉफ्ट थे जिन्हें फाइट सीन में यूज किया जाता था, और कुछ में तो लाइट भी जलती थी। वो आप खुद पता लगा सकते हैं कि वो किस लिए होंगे, और बाकी सारे एल्यूमिनियम के बने हुए थे, कुछ भारी तो कुछ हल्के। फैक्ट नंबर एट, तो यार आप सभी को ये तो पता ही होगा कि mioner थोर को हील कर सकता है, चाहे वो कितना ही घायल हो। लेकिन आपको ये नहीं पता कि mioner थोर के साथ साथ खुद को भी हील कर सकता है, जो कि हमने Thor love and thunder के ट्रेलर में देख ही लिया। जो mioner माइटी थोर के हाथ में, वो वही mioner है जो थोर रैग्नारोक में हेला ने तोड़ दिया था, तो इसीलिए शायद mioner अपने आप को भी हील कर सकता है। फैक्ट नंबर नाइन, तो यार ये फैक्ट होने वाला है STORMBREAKER के बारे में, जो कि एक काफी कमाल का वेपन है थॉर के लिए। तो आपको ये तो पता ही होगा कि थॉर के सारे वेपन काफी पावरफुल होते हैं। पहले mijornir था तो वो भी पावरफुल था, अब STORMBREAKER है वो कुछ कम नहीं है। तो जैसा कि हमने ट्रेलर में देखा था कि STORMBREAKER ने अपने आप से ही एक बाइफ्रोस्ट खोल दिया, जो कि सबूत है कि वो वेपन कितना पावरफुल होगा। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आप Marvel के फैन हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।